जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे 26 सितंबर 2022 का मकर राशिफल लेकर के उपस्थित हूँ। सर्वप्रथम आप सभी makar rashi वाले भाई बहनों को नवरात्र पर्व की खूब खूब हार्दिक शुभकामना। शक्ति का पर्व कल से प्रारंभ हो रहा है, 26 सितंबर से प्रारंभ हो रहा है। आप सभी माता की भक्ति में लग जाएं, घर पर दुर्गा पाठ का आयोजन करवाएं, कलश स्थापन करवाएं। इससे आपका दुर्भाग्य नष्ट होगा और आपके पुण्य जागृत होंगे और आपके सभी कार्य बनेंगे माता रानी की कृपा से। तो चलिए मित्रों, 26 सितंबर 2022 का राशिफल प्रारंभ करते हैं। उससे पूर्व एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपने समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं 26 सितंबर 2022 का मकर राशिफल। तो आज 26 सितंबर को राशि से चंद्रमा की स्थिति नवम भाव में अर्थात भाग्य भाव में रहने वाली है और ये चंद्रमा हमेशा मिक्स रिजल्ट देता है, अर्थात 50% सकारात्मक और 50% नकारात्मक। ऐसे में आपको आज आपके कार्यों में परेशानियां तो आएंगी ज़रूर, लेकिन अंततः आपका कार्य संपन्न होगा, ये बात बिल्कुल तय है। हाँ, आपके साथ काम करने वाले लोग आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर सकते हैं, आपको अपमानित फील करवाने की कोशिश कर सकते हैं, किंतु आप उनके चक्कर में पड़े बिना अपने कार्य पर अपना फोकस रखिए, जिससे कि आपका कार्य बढ़िया से संपन्न हो सके। आज व्यापारियों के लिए भी दिन थोड़ा संघर्ष से भरा तो रहेगा, लेकिन अंततः दिन के अंत में आपको संतुष्टि का अनुभव होगा। नवम भाव का चंद्रमा थोड़ी मेहनत करवाता है, लेकिन मेहनत का फल देता जरूर है। विद्यार्थियों को आज उनके परिश्रम का लाभ मिलेगा और उन्हें उनकी पढ़ाई में अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। इनकम की बात करूं तो makar rashi वालों का इनकम आज थोड़ा मध्यम हो सकता है। आज बहुत परिश्रम करने के बाद आकांक्षा के अनुरूप आपको आपकी आय नहीं मिलेगी, जिससे कि आपको संतुष्टि का अनुभव नहीं होगा। आज आपको स्वास्थ्य की समस्या के अंतर्गत पेट की समस्या थोड़ी परेशान कर सकती है, अतः खान पान पर आप थोड़ा विशेष नियंत्रण रखें, अन्यथा पेट की समस्या <clears throat> आप पर भारी पड़ जाएगी।
जो वैवाहिक लोग हैं, वैवाहिक लोगों के लिए भी आज का दिन मिला जुला है। आज के दिन आप कहीं घूमने जा सकते हैं, चूँकि नवरात्र प्रारंभ हो रही है, <clears throat> उल्लास का पर्व प्रारंभ हो रहा है, अतः आप परिवार के साथ कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं, उस समय का आनंद आप ले सकते हैं, लेकिन किसी लंबी यात्रा पर मत जाइएगा। प्रेमी जोड़ों के लिए भी आज का दिन पूर्ण रूप से अनुकूल नहीं कहूँगा मैं। इतना ज़रूर कहूँगा कि खुलकर कहीं भेंट घाट करने की कोशिश न करें, इससे बदनामी का सामना करना पड़ सकता है। जब तक नवम भाव का चंद्रमा है, आप इस परिस्थिति से थोड़ा बच करके रहें। तो मित्रों, आज का आपका जो लकी रंग है वो बैगनी कलर है और जो लकी अंक है वो है नंबर चार। और आज का उपाय है कि आज आप माँ दुर्गा की फ़ोटो के सामने एक घी का दीपक प्रज्वलित करें और कुमकुम का तिलक करें और ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडायै विच्चे का रुद्राक्ष की माला या स्फटिक की माला से एक माला जाप करें और हो सके तो नवरात्रि के सभी दिन जाप करें, आपका कल्याण होगा। ठीक है, तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही। जाते जाते फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दूंगा। डायरेक्ट कॉल ना करें, मैसेज करें। तो चलता हूँ, जय शिव शंकर।